हेलो दोस्तों, welcome to Balaji classes. Balaji classes पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज से हम हिंदी की रेगुलर क्लासेस स्टार्ट करने वाले हैं तथा आज की हमारी फर्स्ट क्लास है। दोस्तों, ये हिंदी हमारे जेल प्रहरी तथा MP SI के लिए स्पेशल है तथा जिस भी एग्ज़ाम में हिंदी आती है उसके लिए ये क्लास बहुत महत्वपूर्ण है। दोस्तों, हिंदी को हम पूरी डिटेल के साथ पढ़ेंगे, सारे टॉपिक को कवर करेंगे और टॉपिक वाइज हिंदी पढ़ेंगे। साथ में इसके एमसीक्यू भी लगाएंगे जिससे कि एग्ज़ाम में आने वाले क्वेश्चन के बारे में हमें पता चले। दोस्तों, हिंदी की शुरुआत हम वर्णमाला से करेंगे तथा धीरे-धीरे सारे टॉपिक को कवर करेंगे। दोस्तों, हिंदी की एक क्लास रेगुलर हमारे बालाजी क्लासेस के यूट्यूब चैनल पर अपलोड की जाएगी। दोस्तों, अगर आप संपूर्ण हिंदी बालाजी क्लासेस पे पढ़ना चाहते हैं, जो कि जेल प्रहरी, MP SI तथा विभिन्न परीक्षाएं जिनमें हिंदी आती है उसके लिए महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, वर्णमाला से हम आज की क्लास की शुरुआत करेंगे तथा धीरे-धीरे सारे टॉपिक कवर करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले दोस्तों मैं अपने बारे में बता देता हूँ। मैं हूँ PANKAJ RATHOR और आपको रेगुलर हिंदी का एक लेक्चर प्रोवाइड करवाऊंगा। दोस्तों, वर्णमाला से शुरुआत करते हैं तथा इसके बाद संधि, समास, शब्द के भेद, छंद, अलंकार, शब्द शक्ति तथा सारे जितने भी टॉपिक हैं हिंदी के सारे हम एक के बाद एक कवर करेंगे। तथा इससे पहले मैंने एक लेक्चर डाला था मध्य प्रदेश की पत्र पत्रिका है, उनमें से एसआई में तथा जेल प्रहरी में क्वेश्चन एक से दो क्वेश्चन आने की संभावना रहती है। हर बार क्वेश्चन आता है क्योंकि उसमें से एक से दो क्वेश्चन आपके कवर हो जाते हैं। तथा साथ में आज से हम वर्णमाला के साथ शुरुआत कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखते हैं वर्णमाला यानी कि वर्ण परिचय के बारे में। दोस्तों, जो वर्णमाला है उसको पढ़ने से पहले हम जानते हैं कि भाषा की सबसे यानी कि सबसे पहले तो हम जानते हैं कि हिंदी कोई सब्जेक्ट नहीं है, हिंदी एक लैंग्वेज है। दोस्तों, ये बात आपको ध्यान रखनी है कि हिंदी कोई सब्जेक्ट नहीं है, हिंदी एक लैंग्वेज है जिसकी ग्रामर को हम पढ़ेंगे तथा समझेंगे, सीखेंगे तथा परीक्षा में अप्लाई करेंगे। दोस्तों, हम जानते हैं कि भाषा की सबसे लघुत्तम इकाई यानी कि सबसे छोटी इकाई ध्वनि होती है।
हिंदी की जो सबसे छोटी इकाई, एग्जाम में क्वेश्चन आता है, सबसे पहले हम क्वेश्चन से ही शुरुआत करते हैं कि भाषा की सबसे लघुत्तम या छोटी इकाई कौन सी होती है। तो ऑप्शन में ध्वनि मिलेगा आपको, तो ध्वनि लगाना है, उसके बाद इसकी डिटेल्स अपन चर्चा करेंगे। दोस्तों, भाषा की जो सबसे छोटी इकाई है वो ध्वनि है तथा जो हमारे अंदर से निकलती है, अंतरात्मा से जो आवाज़ निकलती है उसको हम ध्वनि कहते हैं। उससे ध्वनि से वर्ण बनता है दोस्तों, वर्ण से अक्षर बनता है, अक्षर से शब्दांश बनता है तथा शब्दांश से शब्द बनता है तथा शब्द शब्द से पद बनता है तथा पद से पदबंध बनता है तथा पदबंध या उपवाक्य या शीर्षक बनता है तथा शीर्षक से वाक्य बनता है और वाक्य से अनुच्छेद बनता है, अनुच्छेद से अध्याय बनता है और अध्याय के द्वारा रचना, पुस्तक या काव्य या साहित्य बनता है। अब दोस्तों इन सब के बारे में अपन डिटेल से पढ़ते हैं। दोस्तों ध्वनि क्या होती है? ध्वनि जो हमारी अंतरात्मा से जो आवाज़ निकलती है उसको ध्वनि कहते हैं। दोस्तों वर्ण क्या होता है? वर्ण हमारी वर्णमाला में जितने भी अक्षर हैं वो वर्णों से मिलकर बने हैं। दोस्तों जो स्वर है वो मूल वर्ण है। जो स्वर होते हैं ना वो उनको वर्णों की श्रेणी में रखा जाता है। जैसे अ हो गया, आ हो गया, ई ई, ये सभी स्वर वर्ण होते हैं। तथा दोस्तों जो वर्णों से मिलकर बनते हैं, जैसे कि हो गया ये क हो गया अपना और ये अ हो गया, ये दोनों मिलकर क्या बनाते हैं? क बनाते हैं। इसमें हलंत लगा है मतलब ये आधा है, तो इसके साथ अ का उच्चारण होना जरूरी है जिससे कि क बनेगा। दोस्तों ये हो गया हमारा अक्षर तथा अक्षरों से शब्दांश बनता है, यानी कि पूरा शब्द नहीं, शब्द का कुछ भाग जो अक्षरों से मिलकर बनता है। जैसे कि कुछ भी हो गया, ये हो गया अपना इक हो गया, तो ये क्या हो गया? शब्दांश हो गया। इक हो गया, ये शब्दांश हो गया, क्योंकि ये दो अक्षरों के मिलन से बना है, तो इसको हम शब्दांश कहेंगे। दोस्तों अब जानते हैं हम शब्द के बारे में। तो दोस्तों शब्द क्या होता है, शब्द के बारे में जानते हैं दोस्तों। शब्द क्या होता है? जैसे कि कोई भी पुस्तक हो गया तो ये क्या है, एक पूरा शब्द है। तथा शब्दों के योग से, यानी कि बहुत सारे शब्द मिलकर, जैसे कि ये अपना एक हो गया भाषा की सबसे लघुत्तम, ये इसको बोलते हैं अपन पद। क्या बोलते हैं दोस्तों? पद हो गया, ये एक पद हो गया। तो पद से मिलकर फिर पदबंध बनता है, जैसे कि एक पद ये हो गया, एक पद ये हो गया, छोटी इकाई ध्वनि, ये दो पद हो गए। तो ये पद पद मिलके पदबंध बनाते हैं। ये पद हो गया, ये पद हो गया, ये दोनों पद मिलके एक पदबंध बनाते हैं। तथा पदबंध या उपवाक्य या शीर्षक, तो ये सब मिलकर फिर एक वाक्य पूरा बनाते हैं। दो पदबंध मिलकर एक वाक्य बनाते हैं तथा वाक्य मिलके अनुच्छेद बनाते हैं, अनुच्छेद मिलके अध्याय बनाते हैं। जैसे कि एक, दो, तीन, चार ऐसे कुछ भी वाक्य हो गए तो ये क्या हो गया अपना अनुच्छेद हो गया। इन तीनों से मिलकर क्या बना? अनुच्छेद बना। तथा अनुच्छेद मिलकर अध्याय बनाते हैं। अध्याय जैसे अपना चैप्टर हो गया तो एक चैप्टर में बहुत सारे अनुच्छेद होते हैं। जैसे कि एक पैराग्राफ हो गया, दूसरा पैराग्राफ हो गया, ये सब मिलकर हमारा पूरा अध्याय बनाते हैं तो उसको हम अध्याय कहते हैं। तथा बहुत सारे अध्याय मिलकर रचनाएं, पुस्तक, काव्य या साहित्य बनाते हैं। जैसे कि कोई भी पुस्तक हो गई तो उसमें एक अध्याय तो होगा ही नहीं, एक चैप्टर तो होगा ही नहीं, बहुत सारे चैप्टर होंगे। जैसे कि दस चैप्टर हो गए टोटल, तो दस चैप्टर मिलकर एक पुस्तक बनाते हैं, एक साहित्य बनाते हैं, एक काव्य बनाते हैं या एक रचना बनाते हैं। काव्य क्या हो गया, जैसे महाकाव्य हो गया, खंड काव्य हो गया, ये हमारे अध्याय मिलकर बनाते हैं। दोस्तों अब इनमें से क्वेश्चन क्या आता है एग्जाम में वो हम जानते हैं। दोस्तों भाषा की सबसे लघुत्तम या छोटी इकाई जो होती है उसको हम ध्वनि कहते हैं। अगर ऑप्शन में ध्वनि हो तो दोस्तों आपको हंड्रेड परसेंट ध्वनि लगाना है। अगर ध्वनि ऑप्शन में चारों ऑप्शन में नहीं हो तो उसके बाद आपको वर्ण पे फोकस करना है, उसके बाद आपका वर्ण सही माना जाएगा। अगर दोस्तों वर्ण भी ऑप्शन में नहीं है, ध्वनि भी ऑप्शन में नहीं है, तो सब उसके बाद भाषा की सबसे लघुत्तम इकाई अक्षर को माना जाएगा। दोस्तों ऐसा होता है हिंदी में कि एक ऑप्शन सही नहीं हो तो दूसरा ऑप्शन, तथा दूसरा सही नहीं हो तो तीसरा ऑप्शन, उसको अपन को लेकर चलना पड़ता है। वो करेक्टली अक्षर सही नहीं होगा बट ऑप्शन के हिसाब से उसको हमने सही मानना पड़ेगा। दोस्तों अब हम जानते हैं कि भाषा की सबसे बड़ी इकाई क्या होती है। दोस्तों भाषा की सबसे बड़ी इकाई वाक्य होती है। इसमें एक ही ऑप्शन ऑप्शन में आएगा, वाक्य ही मिलेगा आपको ऑप्शन में, जो कि आपका सही होगा। दोस्तों अभी जो हमने पढ़ा ये वर्णमाला का एक परिचय हो गया, मतलब भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है तथा तो सबसे बड़ी इकाई क्या होती है, इसके बारे में हमने विस्तार से चर्चा की। दोस्तों आप हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसी क्लासेस आपको लगातार मिलती रहे। दोस्तों अब हम जानते हैं कि वर्ण के कितने भेद होते हैं। वर्णमाला हमारा टॉपिक चल रहा है। दोस्तों अब हम जानते हैं कि वर्ण के कितने भेद होते हैं। दोस्तों वर्ण के तीन भेद होते हैं। क्या क्या होते हैं दोस्तों? स्वर होता है नंबर एक, दूसरा व्यंजन होता है तथा तीसरा अयोगवाह होता है। दोस्तों स्वर की जो संख्या होती है वह ग्यारह होती है। दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा कि स्वर कौन कौन से होते हैं। बेसिकली आप जानते हैं कि स्वर कौन कौन से होते हैं, फिर भी मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि अ, आ, ई, ई, री, उ ऊ, ए, ऐ, ओ और औ। दोस्तों ये जो ग्यारह हैं ये हमारे स्वर हो गए। अ, आ, इ, ई, री, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ। ये ग्यारह क्या हो गए दोस्तों, स्वर हो गए। तथा <clears throat> वर्ण के दूसरे भेद में हम जानते हैं कि व्यंजन, व्यंजन क्या क्या होते हैं दोस्तों। जो हमारे क से स्टार्ट होता है तथा म तक जो पांच हमारे जो कॉलम होते हैं उसमें क से लेकर म तक स्पर्श व्यंजन, स्पर्श व्यंजन तथा य र ल व तथा ये हो गए अपने अंतस्थ व्यंजन। दोस्तों जो हमने हम व्यंजन के प्रकार पढ़ रहे हैं, कौन कौन से व्यंजन होता है दोस्तों। पच्चीस स्पर्श व्यंजन, पच्चीस स्पर्श, एक मिनट काम नहीं कर रहा थोड़ा पेन। दोस्तों जो व्यंजन होते हैं वो थर्टी थ्री होते हैं। व्यंजन की संख्या थर्टी थ्री होती है, जिसमें से पच्चीस जो होते हैं वो स्पर्श होते हैं, स्पर्श व्यंजन, इसके बारे में अपन चर्चा करेंगे। तथा जो चार होते हैं वो अंतस्थ होते हैं, अंतस्थ, तथा चार और होते हैं जो ऊष्म व्यंजन होते हैं। दोस्तों ये टोटल मिला के थर्टी थ्री व्यंजन होते हैं। दोस्तों उसके बाद हम जानते हैं अयोगवाह, अयोगवाह के बारे में। अयोगवाह दोस्तों रियल में हिंदी में जो होते हैं वो चार होते हैं, बट ऑप्शन में कभी-कभी चार नहीं होता है तो फिर हम तीन को प्रेफरेंस देते हैं। तो अगर तीन भी नहीं होता है तो फिर अपने को दो ऑप्शन में मिलेगा जिसको अपन सही लगाएंगे। अगर ऑप्शन में चार तीन दो तीनों ऑप्शन में है तो चार सही माना जाएगा। दोस्तों अयोगवाह कौन कौन से होते हैं? विसर्ग होता है, दो बिंदी जो लगी होती है, अनुस्वार होता है, ऊपर एक बिंदी लगी होती है, एक हलंत होता है, तथा एक अर्धचंद्र बिंदु जो कि माँ के ऊपर लगा होता है, वो ये तीनों चारों अयोगवाह हैं। दोस्तों, जो दो होते हैं, अगर एग्जाम में दो ही ऑप्शन में है तो इन दोनों को माना जाएगा, तो तीन है तो इन तीनों को माना जाएगा, तथा चार है तो इन चारों को माना जाएगा। अगर एग्जाम में ऑप्शन में चार तीन दो तीनों ऑप्शन में है तथा एक नया ऑप्शन है तो चार को अपन प्रेफरेंस देंगे। दोस्तों, अब हम पढ़ते हैं स्वर के बारे में। जो वर्ण के भेद है वो पढ़ रहे हैं दोस्तों अपन। अब हम पढ़ते हैं स्वर के बारे में। दोस्तों, स्वर कौन कौन से होते हैं? मैंने आपको बताया कि स्वर ग्यारह होते हैं दोस्तों। स्वर जो होते हैं वो ग्यारह होते हैं। दोस्तों, ग्यारह स्वर में कौन कौन से आते हैं? अ, आ, ई ई, उ ऊ, री, ए, ऐ, ओ और औ। ये ग्यारह जो हैं मूल स्वर हैं। ये जो हैं स्वर हैं, ये ग्यारह ही स्वर हैं। दोस्तों, स्वर के बारे में जानते हैं, स्वर किसे कहते हैं? स्वतंत्र ध्वनि वाले वर्ण स्वर कहलाते हैं। जैसे कि अ को बोलने के लिए इसके साथ में किसी का सहारा नहीं लेना पड़ता, ये स्वतंत्र ध्वनि है जो अपने आप अंदर से निकल जाती है। इसको बोलने के लिए किसी का सहारा नहीं लेना पड़ता है। स्वर की एक पहचान तो ये हो गई दोस्तों कि वो स्वतंत्र ध्वनि के होते हैं। तथा जिन वर्ण का उच्चारण बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से हो, ये बात मैंने अभी आपको बताई कि स्वर जो होता है उनकी आवाज़ अपने आप अंदर से निकलती है, इनको बोलने के लिए किसी वर्ण की सहायता की आवश्यकता नहीं होती है। दोस्तों, अब हम पढ़ने वाले हैं व्यंजन के बारे में। दोस्तों, व्यंजन की संख्या मैंने बताई कि थर्टी थ्री होती है। व्यंजन की संख्या मैंने आपको बताई थर्टी थ्री होती है, तैंतीस होती है। दोस्तों, क से लेकर म तक, क से लेकर म तक पच्चीस स्पर्श व्यंजन होते हैं। कौन कौन से दोस्तों देख लेते हैं अपन। क वाली लाइन, क, ख, ग, घ, ञ, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ढ, ट, ठ, ड, ढ और ण, और इसके बाद आता है त, थ, द, ध, न, और आता है उसके बाद प, फ, ब, भ और म। दोस्तों, ये 25 वर्ण जो हैं ये स्पर्श व्यंजन है। दोस्तों, क से लेकर म तक 25 स्पर्श व्यंजन है। उसके बाद दोस्तों अंतस्थ व्यंजन चार होते हैं। कौन कौन से होते हैं दोस्तों? य, र, य, व, य, र, ल, व, गलत लिख दिया है। य आता है, र आता है, ल आता है और फिर व आता है। दोस्तों उसके बाद ऊष्म व्यंजन, ये भी चार होते हैं, श, स, श और ह। दोस्तों व्यंजन की संख्या थर्टी थ्री होती है और व्यंजन के बारे में हम जानते हैं कि जिन वर्णों का उच्चारण पर स्वर की सहायता से होता है, जैसे कि क हो गया तो ये क के साथ अ की ध्वनि भी आती है, जैसे कि आधा क और प्लस अ, तो ये पूरा क बनता है। तो इसके लिए इस स्वर की आवश्यकता होती है, तभी व्यंजन का उच्चारण हो पाता है। दोस्तों व्यंजन का उच्चारण बिना किसी स्वर की सहायता से नहीं किया जा सकता है तथा व्यंजन की जो वास्तविक संख्या है वो थर्टी थ्री है। दोस्तों इसके बाद बहुत सारे व्यंजन ऐसे भी होते हैं जो मिश्रित यानी कि दो व्यंजन को मिला के बने होते हैं तथा बहुत सारे ऐसे उशक्पित व्यंजन भी होते हैं, उनकी संख्या के बारे में भी विस्तार से आगे चर्चा करेंगे। दोस्तों अब हम जानते हैं अयोगवाह के बारे में। दोस्तों अयोगवाह एक प्रकार के चिन्ह होते हैं जिनका प्रयोग हम वर्णों के साथ करते हैं। मैंने बताया विसर्ग, अनुस्वार, हलंत और अर्धचंद्र बिंदु, इनका प्रयोग हम ऐसे नहीं करते, डायरेक्टली इनका प्रयोग हम नहीं कर सकते, इनका प्रयोग वर्णों के साथ ही किया जाता है। अयोगवाह का अपना कोई अस्तित्व नहीं होता, परंतु वर्णों वर्णों के साथ प्रयोग होने पर यह अलग ध्वनि के रूप में प्रयोग होते हैं। जैसे कि क के साथ अपन विसर्ग का प्रयोग तो कह ऐसी ध्वनि निकलती है, तो वो इसका जो होता है कि ध्वनि के रूप में प्रयोग होता है कि वो ध्वनि चेंज कर देते हैं। अयोगवाह की संख्या दो, तीन या चार मानी जाती है। हेलो दोस्तों, विसर्ग, अनुस्वार, हलंत तथा अर्धचंद्र बिंदु, ये चारों अयोगवाह हैं। अगर ऑप्शन में दो हैं तथा तीन और चार नहीं है तथा दूसरे ऑप्शन है, जैसे कि पाँच हो गया, छः हो गया, सात हो गया, तो आपको दो सही करना है, तथा चार है और दो और तीन दोनों है तो चार सही करना है। ये बात मैं आपको दो से तीन बार इस लेक्चर में बता चुका हूँ दोस्तों, क्योंकि जो ऑप्शन पे डिपेंड करता है अयोगवाह की संख्या पूछी जाती है। एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन आया था, हर बार ऑप्शन में अलग-अलग संख्या लिखी होती है। दोस्तों जब चारों को माना जाएगा तो विसर्ग, अनुस्वार, हलंत और अर्धचंद्र चंद्र बिंदु चारों को लिया जाएगा, जिससे कि चार ऑप्शन में हो तो।
दोस्तों, अभी तक हमने पढ़ा कि वर्ण के भेद में स्वर होते हैं, व्यंजन होते हैं तथा अयोगवाह होते हैं। अब हम इन तीनों के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे, जैसे कि स्वर के कितने भेद होते हैं, स्वर कौन-कौन से प्रकार के होते हैं तथा कौन-कौन सी भाषा में कितने-कितने स्वर होते हैं तथा व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं, व्यंजन को कितने भागों में विभाजित किया गया है तथा उनका उच्चारण स्थान क्या है, इन सब के बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। दोस्तों, अब हम पढ़ते हैं स्वर के भेद। दोस्तों, स्वर के तीन भेद हैं। सो सबसे पहले हम जानते हैं कि कुल स्वर, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि कुल स्वर की संख्या कितनी होती है, कोई सी लैंग्वेज में लिखी हो तथा ऐसे क्वेश्चन आ गया कि कुल स्व-, कुल स्वर की संख्या कितनी होती है, तो आपको तेरह सही करना है। तथा अगर पूछा जाए कि हिंदी में कुल स्वर की संख्या कितनी है तो ग्यारह सही करना है, क्योंकि हिंदी में कुल स्वर की संख्या ग्यारह होती है तथा तेरह जो होती है वो संस्कृत की मानी जाती है। संस्कृत में तेरह स्वर होते हैं तथा संस्कृत में कुल स्वर की संख्या अगर पूछा जाता है तो तेरह लगाना है आपको, और कोई सी लैंग्वेज नहीं दी जाए और पूछा जाए तो भी तेरह लगाना, चाहे ग्यारह ऑप्शन में हो। दोस्तों, अगर पूछा जाए कि प्राकृत भाषा जो कि जैन धर्म की भाषा मानी जाती है, उसमें कुल स्वर की संख्या कितनी थी, कितनी है, तो दस, उसमें दस हैं। दोस्तों, अगर पूछा जाए कि पाली जो कि बौद्ध धर्म की भाषा मानी जाती है, इसमें कुल स्वर की संख्या कितनी है, तो नौ। और दोस्तों, अगर अपभ्रंश और अवहट्ट में कुल स्वर की संख्या पूछी जाए तो ग्यारह। दोस्तों, जो अपभ्रंश है वो मठ मठांशों की भाषा है तथा जो अवहट्ट है, जैसे कि वो अभी हो गया अपने जो आश्रम वगैरह चलते हैं, इनकी जो भाषा है वो अवहट्ट भाषा होती है। तो इसमें कुल स्वर की संख्या ग्यारह होती है। दोस्तों, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले जो हमारी भाषा थी वो संस्कृत थी। कौन सी थी दोस्तों? संस्कृत। उसके बाद संस्कृत से पाली बनी तथा पाली से प्राकृत बनी, प्राकृत से अपभ्रंश बनी, अपभ्रंश से अवहट्ट बनी तथा अवहट्ट के बाद अपभ्रंश, अव, अपभ्रंश के बाद अवहट्ट बनी तथा अपभ्रंश की अनेक शाखाएं बनी, जैसे कि शौरसेनी अपभ्रंश सुना होगा। ऐसी बहुत सारी अपभ्रंश की शाखाएं हुई जिससे विभिन्न बोलियां जो आज प्रचलित है हमारे देश में बोली जाती हैं उनका विकास हुआ तथा अपभ्रंश से ही हिंदी का विकास हुआ है। दोस्तों, अपभ्रंश को पुरानी हिंदी भी कहा जाता है। जैसे कि हमारे एक प्रसिद्ध लेखक हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी, उन्होंने अपभ्रंश को पुरानी हिंदी कहा है।
दोस्तों, अब हम पढ़ते हैं स्वर के कितने भेद होते हैं तथा किस आधार पर उसके कितने भेद होते हैं। दोस्तों, मात्रा या उच्चारण की दृष्टि से या के आधार पे, मात्रा या उच्चारण के आधार पर स्वर के तीन भेद होते हैं। दोस्तों, मात्रा या उच्चारण के आधार पर स्वर के तीन भेद होते हैं। जैसे कि हम किसी स्वर को बोलते हैं तो उसमें कितनी समय तक उसको बोला जाता है या उसकी मात्रा कितनी है, उसके आधार पर उसके तीन भेद होते हैं। दोस्तों, जो पहला भेद होता है उसको हम ह्रस्व एक मात्रिक, जिसमें एक मात्रा होती है, उसको लघु स्वर भी कहा जाता है, मूल स्वर भी कहा जाता है। इनकी संख्या चार है। जो ह्रस्व स्वर या मूल स्वर या लघु स्वर है, इनकी संख्या चार है, जो मतलब एक मात्रा वाले हैं, जैसे कि अ हो गया, छोटा ई, छोटा उ तथा छोटा री, इनकी संख्या चार है। दोस्तों, जो दीर्घ या द्विमात्रिक, दूसरा जो भेद है वो दीर्घ या द्विमात्रिक है। इनको संधि स्वर भी कहा जाता है, विपुल स्वर भी कहा जाता है या संयुक्त स्वर भी कहा जाता है। इनकी संख्या, इनको बड़े स्वर भी कहा जाता है, इनकी संख्या सात है। दोस्तों, इनमें कौन-कौन से स्वर आते हैं तथा इसमें भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो सजाति स्वर होते हैं और एक विषम जाति स्वर होते हैं। दोस्तों, जो सजाति स्वर होते हैं वो एक ही प्रकार के, मतलब एक ही जाति के मूल स्वरों से मिलकर बने होते हैं। जैसे कि आ हो गया, आ जो होता है अ प्लस अ से मिलकर बना होता है, तो इसको सजाति स्वर कहा जाता है। ऐसे ही बड़ा ई हो गया, ये ई प्लस ई से छोटा ई प्लस छोटा ई से मिलकर बना होता है। तथा बड़ा ऊ हो गया, ये छोटा ऊ प्लस छोटा ऊ से मिलकर बना होता है। तो ये हमारे सजाति स्वर हो गए। ये कितने हो गए? तीन। तथा हमारे दीर्घ वर्ण, दीर्घ जो स्वर हैं उनकी संख्या सात है। तो जो छोटा ए, बड़ा ए, ओ और औ, ये विषम जाति स्वर है। दोस्तों, जो ए होता है वो अ प्लस ई से मिलकर बना होता है, इसलिए इसको ऐ, ऐ बोलते हैं अपन। और जो अ प्लस बड़ी ई से मिलकर बना होता है इसको ऐ बोलते हैं अपन, बड़ा ए जिसको बोलते हैं। तथा ओ जो होता है वो अ प्लस छोटा ऊ से मिलकर बना होता है, तथा औ जो होता है अ प्लस बड़ा ऊ से मिलकर बना होता है। इसलिए ये अलग-अलग जाति के स्वरों से मिलकर बने होते हैं, इसलिए इनको हम विषम जाति स्वर कहते हैं। दोस्तों, दोस्तों जो तीसरा स्वर का भेद है उसको हम प्लून या त्रिमात्रिक बोलते हैं। दोस्तों, इसमें एक ही स्वर आता है जो जिसको हम ओम बोलते, ओम का जो चिन्ह होता है ना दोस्तों, ऐसे मैं आपको बताता हूँ, ओम का जो चिन्ह होता है ना, ओम, ये त्रिमात्रिक या प्लून स्वर की श्रेणी में आता है और इसको ओम भी लिखा जाता है तथा ओम भी लिखा जाता है। तो दोस्तों, चार तो हमारे मूल स्वर हो गए और सात दीर्घ स्वर हो गए। सात में से तीन सजाति और चार विषम जाति, कुल मिला के सात स्वर और टोटल मिला के अपने ग्यारह स्वर हिंदी के हो गए। तथा प्लून या त्रिमात्रिक को हम हिंदी की गिनती में नहीं लेते हैं। दोस्तों, एक बात बताना चाहता हूँ कि जो हमने पढ़ा था अभी कुछ ही देर पहले कि संस्कृत में स्वर की संख्या तेरह होती है। तो दोस्तों, उसमें एक तो बड़ा री जुड़ जाता है जो ऋषि होता है, उसमें जो ये वाला जो री होता है ये जुड़ जाता है तथा एक ओम जुड़ जाता है, तो ये मिला के ग्यारह प्लस तेरह हो जाते हैं। तो दोस्तों, अब हम जानते हैं होठ या ओष्ठ की आकृति के आधार पर स्वर के कितने भेद होते हैं। हमारे जो ओष्ठ हैं उसकी आकृति के आधार पर जो हमने पढ़ा वो अभी मात्रा या उच्चारण के आधार पर पढ़ा। अब हम पढ़ रहे हैं ओष्ठ या होठ की आकृति के आधार पर स्वर के कितने भेद होते हैं। तो ओष्ठ या आकृति के आधार पर दोस्तों स्वर के दो भेद होते हैं, एक तो वृत्ताकार स्वर होता है और एक अवृत्ताकार स्वर होता है। दोस्तों, वृत्ताकार स्वर को बोलते समय हमारे होठ की जो आकृति होती है वो वृत्त के आकार यानी कि गोल बन जाती है। जैसे कि ऊ का उच्चारण हम करते हैं, ऊ ऊ ऊ, ओ, औ, इन चारों का जब उच्चारण करते हैं तो हमारे होठ की आकृति जो गोल बन जाती है, इसलिए इनको वृत्ताकार स्वर कहा जाता है। दोस्तों, इनको हम इम्प्लीमेंट करके भी देख सकते हैं। उसके बाद अवृत्ताकार, जिनको बोलने पर हमारे होठ की आकृति वृत्ताकार न बने, जैसे वो अ हो गया, आ हो गया, ई हो गया, ई हो गया, री हो गया, ए हो गया और बड़ा ए हो गया, आई बोलते हैं जिसको, वो हो गया। ये सातों अवृत्ताकार। तो पूछ लिया जाता है एग्जाम में क्वेश्चन कि वृत्ताकार स्वर कितने होते हैं तथा तो अवृत्ताकार कितने होते हैं, या ओष्ठ की आकृति के आधार पर स्वर के कितने भेद होते हैं, ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। दोस्तों, उसके बाद हम पढ़ते हैं जिह्वा यानी अपनी जो जीभ होती है उसकी आकृति के आधार पर स्वर के कितने भेद होते हैं। तो दोस्तों, जो जीभ की आकृति के आधार पर होते हैं वो स्वर के तीन भेद होते हैं। जीभ की आकृति के आधार पर स्वर के तीन भेद होते हैं। दोस्तों, कौन कौन से होते हैं? सबसे पहले अग्र स्वर, फिर मध्य स्वर और फिर पश्च स्वर।
जिनको बोलने के लिए हमारी जीभ यानी जिह्वा जो होती है उसके अग्रभाग का इस्तेमाल किया जाता है, उनको अग्रस्वर कहा जाता है। जो मध्य से उच्चारित होते हैं यानी जो जीभ होती है उसके मध्य भाग से जो उच्चारित होते हैं उनको मध्य स्वर कहा जाता है, तथा जो जिह्वा के पश्च भाग से उच्चारित होते हैं उनको पश्च स्वर कहा जाता है। दोस्तों, अग्रभाग से उच्चारित होने वाले कौन-कौन से स्वर हैं? दोस्तों, अग्रभाग से उच्चारित होने वाले स्वर ई, ई, री, ए और ऐ, ये पांच जो स्वर हैं ये अग्रभाग से बोले जाते हैं, तथा मध्य भाग से केवल अ, छोटा अ जो होता है केवल अकेला मध्य भाग से बोला जाता है, तथा पश्च भाग से आ, उ, उ, ओ और औ, ये पांचों पश्च भाग से बोले जाते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में कि जिह्वा की आकृति के आधार पर स्वर के कितने भेद होते हैं, तो तीन भेद होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? तो अग्रभाग, पश्च भाग और मध्य भाग। तो मध्य भाग में केवल अ होता है, पश्च भाग में आ, उ, उ, ओ और औ ये होते हैं, तथा अग्रभाग में ई, ई और री और ए और ऐ होता है। दोस्तों, ये थे स्वर के भेद, जिह्वा की आकृति के आधार पर तीन भेद होते हैं। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि व्यंजन के कितने भेद होते हैं और उसके बाद हम पढ़ेंगे कि अयोगवाह के कितने भेद होते हैं तथा इनके उच्चारण स्थान कहाँ से हैं। इन सबको जानने के लिए अपने को दूसरी क्लास का वेट करना पड़ेगा। दूसरी क्लास इसकी कल अपलोड की जाएगी तथा कल बनाई जाएगी। दोस्तों, आज हमने पढ़ा कि स्वर के कितने भेद होते हैं तथा स्वर, व्यंजन तथा अयोगवाहक के बारे में हमने विस्तार से चर्चा की। दोस्तों, उसके बाद आज हमने जाना कि स्वर कौन-कौन से होते हैं, व्यंजन कौन-कौन से होते हैं। दोस्तों, कल की क्लास में हम पढ़ेंगे कि व्यंजन के व्यंजन के कितने भेद होते हैं तथा व्यंजन कौन-कौन से होते हैं, कौन-कौन से प्रकार के होते हैं तथा उनका उच्चारण स्थान क्या होता है तथा जो संयुक्त वर्ण हैं, संयुक्त व्यंजन जिनको बोला जाता है, वो कौन-कौन से हैं तथा जो हमारी डिक्शनरी होती है उससे जो क्वेश्चन बनता है एग्जाम में वो कौन-कौन से बनते हैं हिंदी में, उन सब के बारे में दोस्तों अपन विस्तार से चर्चा कल की कक्षा में करेंगे। तो दोस्तों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें तथा इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर ये आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों, BALAJI CLASSES आपका हार्दिक स्वागत करती है।